सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, bell icon दबाना ना भूलें।
नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे विशेष कार्यक्रम दिशा धाम में। मैं हूं आपके साथ निशा। दर्शकों, एकमात्र ऐसा कार्यक्रम है जिसके साथ जुड़कर आप अध्यात्म की ओर अपने कदम बढ़ा सकते हैं, आप अध्यात्म की ओर घूम सकते हैं। तो चलिए अपने इस कार्यक्रम को शुरू करते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं गुरु माँ तपेश्वरी नंदा जी। गुरु माँ, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो बिल्कुल दर्शकों, अपने इस एकमात्र कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। हमारे इस कार्यक्रम के जरिए हम आपसे जुड़ते हैं और कई प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर गुरु माँ हमें देती हैं। किस तरह से आप अध्यात्म की ओर अपने कदम बढ़ाएंगे, आपको क्या करना होगा, क्या नहीं करना होगा, ये भी गुरु माँ लगातार आपको ज्ञान देती हैं। तो चलिए अपने विशेष कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे कुछ प्रश्नों के साथ। गुरु माँ, जैसे कि हम हमेशा से प्रयास करते हैं कि हम लोगों को अध्यात्म की ओर बढ़ा सकें, आज हम बात करेंगे, मैं चाहूंगी कि आप दर्शकों को बताइए कि Hunkara With Haleem क्या है।
देखिए निशा जी, जैसे अभी हमने पिछले एपिसोडों में बात की, लामा फेरा के विषय में बात की, शाल्विक मंत्र रहस्य के विषय में बात की, रेकी के विषय में बात की और अध्यात्म की बहुत सारी हमने जानकारियाँ ली। उसके साथ साथ ये Hunkara With Haleem भी ऐसा एक हीलिंग प्रोसेस है जिसके द्वारा आप अपना बौद्धिक विकास कर सकते हैं, आप दूरदृष्टि ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। जैसे आज आप कोई काम कर रहे हैं, उसका आगे आने वाले भविष्य में यह हमारे लिए सही है या नहीं है, या किसी से आप मिल रहे हैं वो व्यक्ति आपके लिए आगे भविष्य में ठीक है या नहीं है, जिसको हम कहते हैं दूरदृष्टि ज्ञान। दूरदृष्टि ज्ञान हमें Hunkara With Haleem के द्वारा प्राप्त होता है। और ये Hunkara With Haleem जो हुंकारा शब्द है, ये महादेव और माता पार्वती जो शिव पुराण से लिया गया शब्द है। जैसे महादेव कथा सुनाते हैं और माता पार्वती हुंकारे भरती हैं। जैसा कि हम बचपन में कहानियां सुनते थे अपनी नानी दादी से और हूँ हूँ करके हुंकारे भरते थे, और जब हम हुंकारे भरते थे तो वे कहानियां हमारे आज भी जीवन में हमें याद है और हम आगे आने वाली अपनी पीढ़ियों को सुनाते जाते हैं, या इसका प्रचार हम बहुत सारे जगह हम करते रहते हैं। कभी कोई कहानी अगर हमसे सुनना चाहता है तो हम उन्हें भी ये कहानियाँ सुनाते हैं। ऐसे ही जब वो कहानियाँ याद रहती हैं, उसी प्रकार जब हम Hunkara With Haleem में जो ये हुंकारा शब्द है, इसका एक प्रतीक चिन्ह होता है।
जो प्रत्येक चिन्ह हम अपने बॉडी पर डालते हैं तो उसके द्वारा हमारी एनर्जी ऐसी एक्टिव होती है जिसके द्वारा हमारा दूरदृष्टि ज्ञान जागृत होता है या हमारा बौद्धिक विकास होता है, हमारी स्मरण शक्ति जागृत होती है। जो हम भूलना भूलते हैं वो भूलने की जो हमारे जीवन में कमी है वो दूर होती है, हमारी स्मरण शक्ति तीव्र होती है। ऐसे ही दूसरा शब्द है हलीम। हलीम अरबी शब्द है, मुस्लिम भाषा का शब्द है। इस सिंबल्स के द्वारा हम अपने शरीर में उत्पन्न हुए जो हमारे माइंड में विचारों के द्वारा नेगेटिव थॉट्स हो जाते हैं, उन थॉट्स से हम नेगेटिव होते चले जाते हैं या कुछ नेगेटिव शक्तियां हमसे अटैच होती चली जाती हैं। क्योंकि जैसे हमारे विचार होते हैं, जैसे हमारी सोच होती है, जैसे हम दिन भर में सोचते हैं या जैसा हम देखते हैं वैसा हमारे साथ घटने लग जाता है। तो उस सबको समाप्त करने के लिए हलीम सिंबल्स हमारे जीवन में कारगर सिद्ध हुआ है। अब मैं एक बात यहाँ और मैं बता दूं कि जो हमने कहा कि जैसा हम देखते हैं वैसा ही हमारे जीवन में घटता है। अभी उदाहरण के तौर पर यहाँ मैं बताना चाहूँगी, जैसे आप सुबह उठते हैं, एक न्यूज़पेपर लेके बैठते हैं या टीवी देख रहे हैं, उसमें कोई न्यूज़ देख रहे हैं, आप जितनी नेगेटिव चीज़ें उसमें देखेंगे वो आपके माइंड में बैठ जाती हैं और फिर उसी तरह का विचार बनता चला जाता है, उसी तरह की एनर्जी डिवाइन में डेवलप होती चली जाती है। अब डिवाइन में तो बाद में होती है, पहले आपके घर परिवार में ही वो उत्पन्न हो जाती है वो स्थिति जो उस एनर्जी ने क्रिएट की। तो यहाँ कहने का तात्पर्य यही है कि जो हम सोचते हैं वैसा ही हम डिवाइन में या अपने परिवार में या अपने साथ रहने वालों को देते हैं। अब एक व्यक्ति अगर आपको हर समय दुख की बात कही जाए तो आप थोड़े समय के बाद उसके पास जाना ही छोड़ देंगे कि इसके पास क्या जाइए तो नेगेटिव ही बोलता है। हाँ, आप स्पिरिचुअल हैं, आपके अंदर इतनी क्षमता है कि आप उसके सारे दुखों को सुन सकें। जैसे एक गुरु होता है, वो हर अपने शिष्य के सारे दुखों को सुनता है, चाहे वो कितने ही दुख क्यों ना गा दे, लेकिन फिर भी वो हारता नहीं है और उसके प्रश्नों का उत्तर देता रहता है। अगर आपके अंदर इतनी क्षमता है तो आप सुनेंगे, अगर नहीं है तो आप उस व्यक्ति को ही छोड़ देंगे। तो इस तरह के विचार अपने मन में ना लाओ और ना देखो। इससे क्या होता है, एक मोटिवेशनल मैं एक आपको बात भी बता रही हूँ यहाँ इस हम अपने Hunkara With Haleem के साथ ही, क्योंकि जितना हम पॉजिटिव सोचते हैं या पॉजिटिव देखते हैं, ऐसा नहीं है कि हमारे टीवी चैनल पे अच्छा नहीं आता या न्यूज़ में कुछ अच्छी खबरें नहीं आती, हमारा ध्यान अच्छी पे जाता ही नहीं, अगर देख भी लिया तो वो उसी समय ख़त्म हो जाती हैं। लेकिन नेगेटिव या जो हमने न्यूज़पेपर पढ़ा उसमें जो सुबह सुबह हमने उठते ही न्यूज़पेपर हाथ में लेते ही जो खबर सुनी, सारा दिन चर्चाओं में बिता दिया, और वैसी ही एनर्जी, वैसे ही विचार जब दूसरों तक पहुंचते हैं तो दूसरा व्यक्ति भी नेगेटिव हो जाता है। तो इसलिए उन विचारों को जो हमारे नेगेटिव हैं उनको पॉजिटिव बनाने में हलीम सिंबल्स कारगर है। अब हम तीसरे सिंबल की बात करते हैं। इसमें तीसरा सिंबल आता है साध्या। Hunkara With Haleem के तीन सिंबल होते हैं। अब साध्या के भी अलग-अलग नाम है अलग-अलग पर्पस के लिए। जैसे हमें अगर हमारे पति पत्नी रिलेशंस बिगड़े हुए हैं तो उनको सुधारने के लिए हमारा सिंबल्स या Hunkara With Haleem की जो विधि है वो कारगर सिद्ध हुई है। अब जैसे छोटे-छोटे बच्चे हैं, उनका बौद्धिक विकास करना है, या आपके बच्चे बहुत चंचल हैं, आपकी बात नहीं मानते हैं, सारा दिन खेल में रहते हैं, आप पढ़ाई में कंसंट्रेशन नहीं कर पाते हैं, या कुछ उम्र के बाद कुसंगति की तरफ जाते हैं, तो उस अवस्था में Hunkara With Haleem बहुत ही कारगर सिद्ध हुआ है। आप बच्चों को कुसंगति से बचा सकते हैं, आप बच्चों का बौद्धिक विकास कर सकते हैं, उनकी स्मरण शक्ति जागृत कर सकते हैं, उनको लक्ष्य साधने के लिए, जैसे अब आपकी एजुकेशन पूरी हो गई, आपको नहीं समझ में आ रहा है कि आपको जीवन में करना क्या है, आप अपना लक्ष्य तक पहुंच नहीं पा रहे हैं, आपको अपना लक्ष्य मालूम ही नहीं है, तो लक्ष्य तक पहुंचने के लिए, लक्ष्य को साधने के लिए Hunkara With Haleem बहुत ही कारगर सिद्ध है। अब इससे रिलेटेड मैं कुछ बातें आप सभी को बता दूं कि Hunkara With Haleem, जैसे कि आज आपने मेरे द्वारा सुना कि Hunkara With Haleem क्या है, मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे भी बहुत बार Hunkara With Haleem के विषय में बताया है, लेकिन फिर भी कुछ लोग जो Hunkara With Haleem के विषय में मेरे से जानते हैं तो वो यही कहते हैं कि गुरुमा हमने कहीं पर सर्च किया था तो वो इसको बगलामुखी साधना से जोड़ रहे हैं कि इसके लिए आपको बगलामुखी साधना करनी पड़ेगी, या कोई भी साधना जोड़ रहे हैं, या इसके लिए आपको छः महीने का समय लगेगा, तीन महीने का समय लगेगा। ऐसा हर पद्धति के विषय में हमें सुनने में आ रहा है। लामा फेरा में भी यही चल रहा है। शाल्विक में अभी तक ऐसी कोई बात नहीं आई है, क्योंकि शाल्विक इतना लोगों को आता भी नहीं है और इतना समझ भी नहीं पाए हैं शाल्विक के विषय में। तो यहाँ शाल्विक अभी इस चीज़ से बचा हुआ है, उसके विषय में मैंने आज तक कोई बात नहीं सुनी। हाँ, अपने अगले कोर्सेज योग माया के विषय में मैंने इस तरह की भ्रांतियाँ बहुत सुनने में आती हैं, क्योंकि आप जैसे दर्शक जैसा सर्च करते हैं, जैसा देखते हैं, आपको वो सही लगता है।
लेकिन सही क्या है ये नहीं मालूम। तो आज अगर आप सब मेरे को जान रहे हैं या देख रहे हैं या मुझसे बात करते हैं तो सही को समझकर सही पद्धति को सही तरीके से करेंगे तो आपके जीवन में ज़रूर बदलाव आता है। जैसा कि मैं कहना चाहूँगी, पहले भी कहती रही हूँ कि जब जब हम किसी पद्धति से लाभ उठाते हैं तो हमारा विश्वास उस पद्धति की तरफ बढ़ता है, हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता चला जाता है। और जब हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता है तो हम दूसरों को लाभ दे भी सकते हैं और खुद से लाभ उठा भी सकते हैं। और आपका कॉन्फिडेंस ही डाउन हो गया तो हम ना दूसरों को लाभ दे पाएंगे ना खुद को लाभ दे पाएंगे। मेरे पास मेरी एक शिष्या ऐसी ही आई थी जो बहुत कंफ्यूज थी लामा फेरा को लेकर, कि कोई वो कहती हैं कि गुरु माँ मैंने तो सुना था इसमें छः दीक्षाएं दी जाती हैं, छः महीने तक का कोर्स है, इसमें सोलह सिंबल हैं, कोई कहता है आठ सिंबल हैं, तो इस तरह से मैं बहुत कंफ्यूज हो गई हूँ। लेकिन जब मैंने उनको समझाया कि लामा फेरा में कितने सिंबल हैं या उनका कैसे यूज़ करना है, इसमें साधना की आवश्यकता है या नहीं है, तो जब उसके बाद जब उनके कंफ्यूजन दूर हो गए और उन्होंने इस पद्धति को सीखा तो वह लाभान्वित हुई। क्योंकि जब तक आपके मन में संशय रहेगा तब तक आप किसी भी थेरेपी का या किसी भी हीलिंग प्रोसेस का लाभ नहीं उठा पाते। सबसे पहली बात तो आपके अंदर जो विचार आपके चल रहे हैं, जब तक वो विचार खाली होकर आप निर्विचार नहीं हो जाते तब तक कोई भी पद्धति आपको समझ ही नहीं आएगी। ऐसे बहुत सारे शिष्य आते हैं जो कहते हैं कि मेरे को तो जो है ना द्वंद्व में हूँ मैं, मुझे समझ ही नहीं आ रहा मुझे करना क्या है, आप सही बता रहे हैं या दूसरे सही बता रहे हैं। लेकिन एक बात अगर आपको समझ में आ जाए कि अगर मैंने कुछ बताया है तो मैं बिल्कुल लीनेज के अकॉर्डिंग बता रही हूँ, परंपरागत तरीके से बता रही हूँ जो मुझे मेरे गुरु ने दी, और मेरे गुरु को जो पीछे से मिला वो उन्होंने मुझे दिया, जो मुझे मिला वो मैं आप सबको देना चाहती हूँ। और मेरे गुरु का एक ये भी कहना था कि तुम सिर्फ वहीं तक मत रहना जहाँ तक मैंने सिखाया है, मुझसे भी आगे बढ़ने की कोशिश करना। आज के समय में कोई गुरु ऐसा नहीं कहता, और वही शिक्षा मैंने उनसे प्राप्त की, उसी को मैंने गुरु मंत्र माना, और वही गुरु मंत्र मैं मानकर आप सबको भी यही बात बताना चाहती हूँ कि इस अध्यात्म पर बहुत गहराई है। आपके भाव, आपकी योग्यता, आपका समर्पण आपको ना जाने कहाँ तक पहुँचा दे। इसलिए आप विश्वास करके अपने समर्पण भाव से हर पद्धति को सीखो और जानो, और अध्यात्म में सबसे पहले तो आपकी अपनी श्रद्धा, आपका अपना विश्वास कार्य करेगा। सिखाने वाले का कुछ नहीं करता। एक कक्षा में एक अध्यापक सभी बच्चों को पढ़ाता है, लेकिन सभी निपुण नहीं होते। जिनकी योग्यता उस सब्जेक्ट को पढ़ने की है, कोई साइंस में योग्य होता है, कोई सोशल साइंस में योग्य होता है, कोई होम साइंस में योग्य होता है, कोई संस्कृत में योग्य होता है, तो सब अपनी योग्यता के अनुसार आगे बढ़ते हैं। और अगर टीचर को ये समझ आ जाए कि इसकी योग्यता ये है, उसके अनुसार उसको आगे बढ़ाना शुरू कर जाए, तो वह शिष्य हमेशा आगे बढ़ेगा। और मैं भी इसी बात का ध्यान रखती हूँ कि आपकी योग्यता कहाँ तक है, आप किस पद्धति को सीखने के लिए योग्य हैं। यदि आप पूर्ण ज्ञान को प्राप्त करने के लिए हैं तो मैं आपको कहूँगी हाँ, आप इस पूर्ण ज्ञान को प्राप्त कर सकते हैं। आप किसी हीलिंग प्रोसेस के लिए हैं तो मैं आपको बताऊंगी कि हाँ, ये हीलिंग प्रोसेस आपके लिए सही है। एक बार मेरे साथ ऐसा हुआ था, मेरे एक शिष्य थे जो 3 साल का मुझसे कोर्स कर रहे थे। कोर्स करने के लिए थे तो वो इंडिया के, लेकिन न्यूजीलैंड में रह रहे थे। न्यूजीलैंड से इंडिया आए सिर्फ मेरे द्वारा जो मैं कोर्स करा रही हूँ उनको करने के लिए। पहले उन्होंने जो किया वो मैंने कराया, क्योंकि मुझे मालूम था कि इसको ये कर लेंगे। लेकिन मेरा मानना और सामने वाले ने उसको करने के लिए मुझसे आग्रह करना ये काफ़ी नहीं होता। जो मैंने करवाया है उसका जब तक आप अभ्यास नहीं करेंगे तब तक आपके अंदर वो ज्ञान या वो शक्ति जो आप पाना चाहते हो वो जागृत नहीं होगी। वो करके चले गए। अब सेकंड टाइम जब आए तो उन्होंने कहा, गुरु माँ मुझे जो है 21 प्रकार के ध्यान की विधि सीखनी है। अब 21 प्रकार के ध्यान की विधि की उन्होंने मुझसे फीस भी जानी, मैंने उनको फीस भी बता दी। लेकिन फीस तो आज के सभी को पता है, हम अपनी वेबसाइट पे भी डालते हैं और वैसे भी बताते भी रहते हैं, ब्रोशर में भी डली होती है, तो फीस कोई मायने नहीं रखती यहाँ पर। लेकिन जब मैंने देखा कि उन्होंने अभी पहला ही नहीं किया तो मैं उनको दूसरा सिखाने के योग्य मैंने उनको जाना नहीं और मैंने उनको कह दिया कि नहीं, इससे पहले आप ये करो। लेकिन वो वहाँ अटक गए। कहा नहीं, मैं तो यही विचार करके आया था। ठीक है, आपका विचार है, अगर आपको लगता है तो वो मैं नहीं कराऊंगी, क्योंकि मुझे जो लग रहा है मैं वही कराऊंगी। अभी आपको उसके बाद क्या करना है ताकि आप पहले को भी कर सको और इसको भी कर पाओ। आप बड़ी मेहनत से पैसा कमाते हैं, वो पैसा किसी गुरु को या कोई पद्धति को सीखने के लिए देते हैं। अगर आपने उसको किया ही नहीं तरीके से, या गुरु ने उसके योग्य आपको समझा ही नहीं कि आपको देने योग्य है या नहीं, तो वह वहाँ गुरु की भी गलती है और आपकी भी गलती है। यहाँ मैं अपने आप को भी कहती हूँ, अगर मैं भी ऐसा करूँगी तो वो मेरे लिए भी एक अपमानजनक स्थिति है। मैं गुरु के पद को या अध्यात्म को जो है एक ऐसा रूप दे रही हूँ कि जिससे उसका विश्वास उठ जाए। तो इसलिए जैसा अध्यात्म में ईमानदारी की आवश्यकता है, वैसे तो हर क्षेत्र में है, लेकिन ये समाज है, इस समाज में चलाने के लिए बहुत सारे लोग अपने अपने तरीके से अपने जीवन को चला रहे हैं, उसमें हम उस विषय को नहीं कह सकते, लेकिन अध्यात्म में तो कहीं ईमानदारी होनी चाहिए। और वही ईमानदारी की उपेक्षा मैं आप सबसे करती हूँ। और जो भी कुछ करें या आप मुझसे सीख कर भी आगे किसी को सिखा रहे हैं तो आगे भी उतनी ही ईमानदारी से सिखाएं कि जो आपने ज्ञान प्राप्त किया है वो दूसरे को देने में आप सक्षम हो। यदि आप सक्षम नहीं हैं तो आप बिल्कुल ना दें, आप खाली हीलिंग ही कर लें। जरूरी नहीं कि आप उनको सिखाएं, आप उनकी हीलिंग भी कर रहे हैं तो भी आपका कल्याण हो रहा है और दूसरे का भी हो रहा है। आपका कल्याण यानी आपका अर्निंग सोर्स फिर भी बना है। हाँ, जिस दिन आपका कॉन्फिडेंस बन जाता है कि आप उस चीज़ को देने में, उस ऊर्जा को देने में या उस पावर को सिखाने में आप सक्षम हो गए हैं, तो आप अवश्य दें।
जी।
क्योंकि मेरा उद्देश्य यही है कि आप मुझसे सीखें और आगे जाके औरों को भी सिखाएं। जब सब तो मेरे पास नहीं आ सकते, इतनी बड़ी दुनिया है। आप जैसे लोग ही सीख कर जाके एक शाखा के रूप में फैलेंगे तो आप अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर अलग-अलग लोगों को सिखाएंगे तो ये सारी दुनिया जो है अध्यात्म में हो जाएगी और हमारे जीवन का कल्याण हो जाएगा।
बिल्कुल गुरु माँ, तो लगातार दर्शकों जिस तरह से यहाँ पर गुरु माँ ने ज्ञान दिया है बहुत ही अच्छा। और सबसे बड़ी बात है कि अगर आप हमारे इस कार्यक्रम से जुड़ना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं, और अगर आप कोई भी जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो टीवी स्क्रीन पर हम वेबसाइट भी लगातार आपको दिखा रहे हैं। इस वेबसाइट पर जाकर आप तमाम जानकारी पा सकते हैं। आप यूट्यूब पर जाकर भी तमाम वीडियोज़ को एक बार फिर से देख सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप चाहते हैं कि कोई भी प्रश्न है आपके पास, अगर आप वो पूछना चाहते हैं तो आप कॉल भी कर सकते हैं। लगातार टीवी स्क्रीन पर हम तमाम जानकारियां भी आप तक पहुंचा रहे हैं। तो चलिए, वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का। समय की कमी हमारे पास होती है, लेकिन फिर भी हम प्रयास करते हैं दर्शकों कि गुरु माँ से आपकी बात हो सके, गुरु माँ आपको ज्ञान दे सके और साथ ही अध्यात्म की ओर आपके दो कदम गुरु माँ के साथ बढ़ सकें। तो बहुत बहुत शुक्रिया गुरु माँ आपका, आप जुड़ी दर्शकों से आपने बातचीत की। नमस्कार।
ऋषिकेश में जो हम शिविर कराने जा रहे हैं, हमारा उद्देश्य है कुंडलिनी जागरण। कुंडलिनी जागरण के लिए आवश्यक है ओम को सिद्ध करना, नागपाश खोलना, विचारों से शून्य होना, समर्पण भाव आना, शरीर में बैठने की क्षमता होना, तभी आप प्राप्त कर सकते हैं कुंडलिनी शक्ति को। यदि आप भी चाहते हैं कुंडलिनी शक्ति को पाना तो अवश्य आए हमारे इस शिविर में।
गुरु माँ तपेश्वरी जी बढ़ाए एक कदम अध्यात्म की ओर और, और पाएं स्वस्थ शरीर, संपन्नता व एकाग्रता। गुरु माँ के द्वारा 108 प्रकार की दीक्षाएं प्रदान की जाती हैं, जिन्हें लेकर आप अपने जीवन को सुखों से भर सकते हैं। आप गुरु माँ से ध्यान व उपचार पद्धतियां सीख सकते हैं, जैसे मुद्रा विज्ञान, साधना से सिद्धियों की ओर, तत्व ज्ञान, लामा फेरा, तनाव डिप्रेशन, पागलपन, नजर दोष, टोने टोटके में अत्यंत प्रभावी, योग माया, रोगी को रोग मुक्त करना, Hunkara With Haleem बौद्धिक विकास एवं लक्ष्य प्राप्ति हेतु, टिंटी सर्कल एकाग्रता बढ़ाने के लिए। हमारा पता है गुरु माँ तपेश्वरी जी आश्रम, Dishadham, near Delhi Singhu border, pin code 131028।